अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं तो अभी जो मैं रीडिंग करने वाली हूं आप सभी लोगों के लिए जानेंगे कि नेक्स टू वीक्स में आपकी लाइफ में क्या बिग चेंज़ आ रहे हैं लाइक क्या आपकी जिंदिगी में बहुत अच्छे बदलाव आ रहे हैं ठीक है इन नेक्स टू वीक्स में तो यह बहुत इंपॉर्टन प्रेडिक्शन है आप सभी लोगों के लिए जानेंगे इसमें क्या हमें मिलेगा ठीक है क्या चेंज़ बिग सप्राइज़ आपको दे प्रेडिक्शन होगा और अगर आपको अपने लिए परसनल रिडिंग बुक कर आना है डिटेल में जाना है तो इसका उप्शन है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा इंस्टागरम एडिका लिंक मिल जाएगा वहां जाकर आप मुछ को डिम कर सकते हैं प्राइज डिटेल्स अब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में में इंचन है चलिए अब कार्ड निकालते हैं ऐस ऑफ काप्स we have ace of pentacles and we have the sun card मैं reverse में कार्ड नही ले रहे हूं इस में अग्छान कशल नहीं हैं इस प्रोडिक्शन में नहीं आपकों है okay three of cups we have four of pentacles high priestess we have ace of sorry king of swords and eight of wands we have knight of swords and finally we have five of pentacles so here are some cards coming for you, I will arrange them all of the cards are visible wow guys, the cards are very good because we have sun card here and only one card seems to be a bit problematic it looks like five of pentacles but we will also see how to read this card what message will be for this particular card for the next two weeks will be good because we have sun card in the center it is the king of swords so whatever you have issues in your personal life they will be resolved if you have any work or you have lost profit if you have any profit then look at the next two weeks you will attract good time sometimes what happens our efforts are full but time is not good okay so this is why we don't get enough profit the amount of effort and the amount of contribution it is okay but you will attract good time sometimes in your life you know you know where something to be you know you know you know को हमेशा ना सबर रख कर महनत उतनी ही करनी चाहिए या थोड़े से efforts और बढ़ा दो और फिर उसके बाद में positive रहकर अच्छे time आने के लिए manifest करना चाहिए ना कि परिशान होकर you know tension में आ जाना चाहिए क्योंकि tension में आके तो वैसे भी आपको solution नहीं मिलने वाला है तो इसलिए आपको क्या करना चाहिए कि आपको manifest करना चाहिए और यही समझाना चाहिए खुद को कि अगर अभी मेरे life में ऐसा दिन आया है या ऐसा वक्त आया है और जिस तरीके से king of souls का card है यहाँ पर यह दिखा रहा है कि आप बहुत अच्छे से manifest करते होई दिख रहे हो अपनी चीजों को attract करते होई दिख रहे हो ठीक है ऐसा मैं यहाँ देख रहे हूँ आपका intuition बहुत ज़्यादा high हो चुका है इसको follow करना शुरू कर दो क्योंकि intuition से related cards मुझे मिल रहे हैं और यहाँ पर जो ace of cups का card है यह भी मुझे यहाँ पर new beginning दिखा रहा है यह time आपके लिए एक नया cycle शुरू कर सकता है एक नया you know एक time लेकर आ रहा है आपके car में business में है आपको बहुत सारे options मिलते हुए दिख रहे है बहुत चीज़े आपकी life में you know clear होती हुए दिख रही है बहुत हो सकता है कोई job interview हो सकता है आपके person की तरफ से communication आपके friend की तरफ से कोई एक अच्छा you know कोई plan बना सकते हो trip पर जा सकते हो इस तरह की कुछ you know planning करते हुए आप लोग दिख रहे हो four of pentacles थोड़ा सा money पर focus किए जे money खुला खरजा भी करना सही time नहीं है हाला कि festival का time आ चुका है और आप लोगों को काफी ज़दा shopping वगेरा बहुत कुछ करनी हो सकती है लेकिन इतनी भी मत कर लेना कि you know bank balance आपका थोड़ा सा balance होना चाहिए ठीक है न उसमें बहुत कम बहुत कम मत कर देना उसको तो जितना आपके requirement है तो नहीं थोड़ा सा हाथ दबा के कहते है न हाथ रोक के shopping करनी चाहिए उस तरीके से आप थोड़ा सा खर्च करना क्यूंकि यह चीज आपके लिए आ रही है you are very close to achieving your goal guys because we have a page of pentacles card you have something in your hand and you have to grab grab it very carefully and yes आप अपने जो भी targets हैं आप बिल्कुल achieve कर पाएंगे and यह जितनी पी चीज़े होंगी बहुत speed में आप attract कर रहे हो तो काफी अच्छा time आप attract कर रहे हो आपकी life such में change होगी जो आपको response अभी नहीं मिल रहा है after two weeks you will get everything whatever you are manifesting right now so कभी भी hopes नाख होई है कभी भी हिम्मत मत हारो क्योंकि मैं नहीं चाहती कि यहाँ पर मैं सर्फ आपको cards explain करके चली जाओं मुझे जो लगता है कि क्या guidance आपके लिए आ रही है क्या सुनना आपके लिए important है मैं वो भी बताती हूँ जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि दिन और रात वाला concept तो कभी भी चीज़े रुक रही है या वोक नहीं कर रही है आपके according या उतना profit आपको नहीं मिल रहा जितने महनत आपने की तो प्लीज यह consider कीजे कि अभी ये वक्त चला next मेरा time आ जाएगा और जब time आ जाता है ना तब भी ये mind में रखी है कि फिर से ऐसा time आ सकता है जब मेरा काम रुक सकता है तो जब जब ये काम रुकने वाली situation आती है ना तो एक option एक chance लेकर आती है जहाँ पर हम कुछ नया implement कर सकते है नया सोच सकते है छिक है तो इस चीज की भी value समझने की को और हमेशा हर एक challenge को accept करने के लिए ready रही है क्योंकि ना अर्थ पर इसलिए नहीं आए है कि खुशियां खुश होना है life में enjoy करना है आपको यहाँ पर बहुत चीजे सिखाई भी जा रही है actually में यह हमारी soul का mission है कि एक soul कितनी powerful होकर वापस जाएगी समझ रहे हैं आप तो आपकी soul को तो बहुत कुछ सीखना है बहुत कुछ experience करना है वो यहाँ पर आई ही इसलिए है कि वो कुछ सीखे और जो भी past में कुछ बुरा हो गया है उसको यहाँ पर सुधार ले और बहुत कुछ सीखकर master soul में convert हो जाए तो यह उसकी परिक्षा है आप जो चीजे देख यह तो कुछ भी नहीं है आपका business, आपकी job, आपकी study, आपके relationships यह सारी चीजे हमारी soul हम से करवारी है और हम कर रहे हैं और हमारी soul को master soul में convert होना है समझ रहे हैं तो यह चीजे उनी को समझ में आएगी तो थोड़ा spiritual ज्यादा you know spirituality में ज्यादा involved है उनको ज्यादा समझ में we have emotional withdrawal, we have obstacles and challenges, same card फिर से आ गया है फुड़ा सा financially lost में हो लेकर पता है क्या यह phase खतम हो के victory or success वाला phase ही आ रहा है तो जितने लोगों को लेकर आपके दिल में गिले शिक्वे हैं उनको भुला दो उने माफ कर दीजिया और आगे बढ़ जाए अपनी life में we have base chakra and trapped in fear खुद को इस stage में फसा के trap करके कोई फायदा नहीं है just focus के जल्दी new beginning आ जाएगी जल्दी आप इस phase को खदम करके आगे बढ़ जाओगे और यह आप दो हफते फोड़ा सा time लग रहा है लेकिन चीजे अलाइं हो जाएगी within two weeks you will you will be in a different phase and फिर वहाँ पर आपको अलग तरहा का scenario अलग तरहा के you know थोड़े challenges भी हो सकते हैं बट अलग तरहा का एक environment जहां पर आपको फील होगा के हां मेरे काम बन सकते हैं चीजे वोग कर सकती है इस तरहीके से आपको फील होना शुरूर हो जाएगा okay let's see from here कि यहां से अभी आपके लिए कौन सा काड़ आएगा ascension your soul is involving to higher state of consciousness you are ready for it oh my god you are ready for it your soul is involving to higher state of consciousness it means तभी तो देखो ना मैं कह रही हूँ आपका intuition बहुत ज़्यादा हाई है because आपका जो conscious level ना subconscious वो काफी higher stage में पहुंचना चाहता है that is why you are facing these kind of scenarios these these kinds of challenges in your life because आपकी soul चाहते है कि वो involved हो जाए higher state of consciousness consciousness से that is why you are facing these kind of things in your life so मैंने कहा ना आपकी soul एक mission लेकर आई है अपने लिए जो पूरा करेगी और यही scenarios आपको आगे बढ़ने में मदद करते हैं तो इसलिए जादा आप परिशान मत हुआ करें अपने काम को जितना पूरा करोगे जितनी जल्दी उतना अच्छा है आप लोगों के लिए चलो यह कार्ड मुझे बहुत अट्राक्ट का ओ मैंने ऐसे देखा मुझे समझ नहीं आया बट यहां पर आप देख रहे हैं reflection, wow, see all aspects of yourself through the reflection of the one who mirror your hidden self तेखो, यह जो reflection है ठीक है, मुझे यहाँ पर कपल तो दिखा अगर आपकी soul higher state में जा रही है, उसका subconscious बढ़ रहा है, consciousness बढ़ रही है तो जानते हैं, यह doubt आपका खतम हो जाएगा कि आपके partner आपसे दूर है यह doubt खतम हो जाएगा, क्योंकि अगर आपको union चाहिए न, तो सबसे पहले आपको यही feel करना है कि आप अकेले भी union वाली stage में हो, समझ रहे हैं आप, आपको अकेले ही union वाली stage feel करनी पड़ेगी कि आपके partner आपके पास नहीं है, but still you are feeling this, कि आपका union हो चुका है आप tension free, आप अपने जिंदी के अकेले भी जी रहे हो, बहुत अचे से वाई, because आपको union तो अल्रेडी हो चुका है तब आपको पता चलेगा कि yes, तब आपकी soul भी, you know, जो जो चाहती है वो हो जाएगा, जैसे कि उसको higher state of consciousness में जाना है आप reflect करोगे वही चीजे जो आपको चाहिए अपनी life में, wow, ये two weeks really very important for you guys ये बहुत important message है, जैसे कि मैंने soul की बात भी करी और यहाँ पर ये cards भी आए हैं हमारे पास, so, आप अपनी journey में हो, ठीक है ना, आप सब एक mission के साथ आए वोए हो, तो उसको पहचानों करो, देखो, यहाँ से choice का भी card है, by staying conscious in your thoughts, you guide your journey in the direction of choice दिखो, हमारे subconscious mind में बाते वही जाती हैं, जो reality में convert होने वाली है, समझ रहे हैं आप, तो अगर कोई चीज बार बार आपकी mind में आती जा रही है, आती जा रही है और आपने एक संकल्प सा ठान लिया है, कि बस ये तो करना ही है, it means वो आपके subconscious mind में चली गई है, और अगर वो चली गई है, तो उसको एक direction मिल गई है, उस particular thought को और वो thought बिल्कुल reality में convert हो जाएगी, तभी मैं आप लोगों को बोलती हूँ कि आप क्यूं परिशान हो जाते हैं, आप क्यूं इतनी tension ले लेते हैं, by staying conscious in your thoughts, अगर आप अपने thoughts को अपने mind में अपने subconscious mind तक पहुचात इन सारी चीजों को होने के लिए आपका, you know, काम रहना, belief system बहुत स्टॉंग चाहिए, अगर आपको सच में इचीजे पॉसिबल करानी है तो, वैसे भी दो हफतों के बाद आप बहुत अच्छा time attract कर रहे हो, ऐसे में अगर आप जितना positive रह कर मैनिफेस्ट करोगे, उतना challenges, I hope के आपको थोड़ा relief मिला होगा और आप आगे अच्छे से manifest कर पाओगे अपनी life को, so this is your reading, I hope के आपके साथ resonate हुई हो, आपको पसंद आई हो, अभी के लिए बस इतना है guys, bye bye, take care.